जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल Shiv Shanti Classes में। ठीक, तो मिलते हैं समद्विबाहु त्रिभुज के साथ। ठीक, तो हम मिले हैं किसके साथ? समद्विबाहु त्रिभुज के साथ। ये हमारा दूसरा वीडियो है। ठीक, त्रिभुज के टाइप्स ऑफ त्रिभुज चल रहा है हमारे पास, तो ये हमारा दूसरा वीडियो है। कैसे, इसमें हम क्या समझेंगे, देखिएगा, इसमें हम समझेंगे Isosceles Triangle के बारे में। Isosceles Triangle अर्थात समद्विबाहु त्रिभुज के बारे में हम संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे इसी एक ही वीडियो में। ठीक, इस वीडियो में हम समबाहु त्रिभुज के बारे में पूरी जानकारी कंप्लीटली प्राप्त कर लेंगे। इसके अलावा आपको समबाहु त्रिभुज के बारे में कहीं और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जैसे भी लगे आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप में। और वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है ना। ये चारों चीजें आपको करना ही करना है। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। क्या करिए, सबसे पहले मैं हर एक वीडियो में ये चीजें बता रहा हूं। ठीक, जो बच्चे रेगुलर देख रहे हैं पहला वीडियो, दूसरा वीडियो, तीसरा वीडियो, इस त्रिभुज के सारे पार्ट को, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि आप इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं, अर्थात थोड़ा आगे बढ़ा सकते हैं। बट जो नए बच्चे हैं उनके लिए मैं बताना जरूरी होता है। ठीक है, यदि आप नए बच्चे होते तो आपको भी नहीं बताते तो आपको बुरा लगता है। ठीक, तो आपको पता है तो आप आगे बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको क्या बताने वाला हूं कि त्रिभुज क्या होता है। त्रिभुज एक ऐसी आकृति होता है जो तीन भुजाओं से मिलकर बना होता है, या दूसरे शब्दों में कह सकते हो कि तीन भुजाओं से बनी हुई बंद आकृति क्या होती है? बंद आकृति क्या कहलाती है? त्रिभुज। अर्थात तीन भुजाओं से मिलकर बनी हुई आकृति क्या कहलाती है? त्रिभुज कहलाती है। ठीक, ये क्या हो गया? तीन भुजा हो गई। अब तीन भुजा में ए बी सी ये क्या है? शीर्ष है। इन शीर्ष में से एक भुजा ए बी है, दूसरी बी सी है और तीसरी सी ए है, तो तीन भुजा हो गई। अब इनके साथ दूसरा होता है कि तीन कोण भी होते हैं। ठीक, कोण ए, कोण बी, कोण सी, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं एंगल, और भुजा को क्या कहते हैं हम? साइड। तो दो प्रकार की त्रिभुज होती हैं। पहली होती है भुजाओं के आधार पर अर्थात साइड के आधार पर, और दूसरी होती है कोण के आधार पर अर्थात एंगल के आधार पर। तो दो प्रकार के त्रिभुज पढ़ लिए। अब हम पढ़ते हैं कि भुजाओं के आधार पर भी तीन प्रकार के त्रिभुज होते हैं। कौन कौन से? समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज। और उसी प्रकार बी होगा हमारे पास कोण के आधार पर।
कोण के आधार पर, कोण के आधार पर भी तीन प्रकार के त्रिभुज होते हैं। कौन कौन से? न्यून कोण, समकोण और अधिक कोण। मैंने equilateral triangle के बारे में संपूर्ण जानकारी का वीडियो अपलोड कर दिया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। लिंक में होगा types of triangle. Types of triangle में सभी प्रकार के वीडियो आपको अपलोड हो जाएंगे, छह के छह वीडियो आपको दिख जाएंगे। जो अपलोड नहीं हुए होंगे वो आगे होते जाएंगे, ठीक है ना, वन बाय वन। तो सब्र कीजिएगा और ये प्लेलिस्ट को ध्यान से पढ़ते रहिएगा, आपको सभी के छह के छह चीजें आपको बताई जाएगी। ठीक, अब आगे देखिए हैं। तो इस वीडियो में क्या करेंगे, समद्विबाहु त्रिभुज के बारे में जानेंगे। ये वीडियो हम जान चुके हैं, इसके बारे में अब जानेंगे। तो ये वीडियो में क्या करना है, समद्विबाहु त्रिभुज के बारे में जानेंगे। समद्विबाहु समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है, Isosceles triangle कहलाता है। ये भुजाओं के आधार पर जो तीन प्रकार के त्रिभुज होती है उनमें से एक है। ठीक, तो इसके बारे में जानने से पहले मैं आपको इसके थोड़ी कुछ जानकारी दे देता हूं कि समद्विबाहु, इसको पढ़ने से ही आपको समझ में आ रहा है कि सम अर्थात बराबर, द्विबाहु मतलब दो भुजा, तो दो भुजा जिसमें बराबर होती है उसी को हम कहते हैं समद्विबाहु त्रिभुज अर्थात Isosceles triangle. ठीक, तो कौन सी दो भुजा, कोई भी इस त्रिभुज में से कोई भी दो भुजा बराबर हो सकती है, जरूरी नहीं कि ये भुजा होंगी, हो सकता है मैंने ऐसे बनाया तो ये भुजा दोनों बराबर हो जाएं, या कि मैं एक वैसा बनाया जो ये भुजा हो सकती है, तो कोई भी हो सकता है, उसमें आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो मैंने एक त्रिभुज ले लिया है ए बी सी, जिसकी ए बी बराबर ए सी है, अर्थात दो भुजा बराबर है, कौन कौन सी, ए बी और ए सी। अब उसमें से आपको पता होना चाहिए कि जो भुजा बराबर होंगी उनके सामने के एक कोण होंगे। एसी भुजा का सामने का कोण क्या होगा, बी, और ए बी के भुजा के सामने का कोण होगा सी। तो ये कोण भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। ये शर्तें होती हैं समबाहु त्रिभुज की। हर एक त्रिभुज का एक अपना अपना फॉर्मूला होते हैं, अपने अपने नियम होते हैं। ठीक, तो इस समबाहु त्रिभुज का नियम क्या है कि दो भुजा बराबर होंगी और उन दो भुजा के जो सामने के कोण होंगे वो भी क्या होंगे, बराबर होंगे। अर्थात ए बी सी बराबर हो जाएगा ए सी बी के, ए बी सी बराबर हो जाएगा ए सी बी के। तो ये दोनों पॉइंट आपको समझ में आए। यदि ये दोनों पॉइंट हैं तभी आप उस त्रिभुज को समबाहु त्रिभुज कहोगे। आया समझ में? यदि ये चीजें नहीं कर रहा है, ये दोनों पॉइंट नहीं अप्लाई कर रहा है, तो आप उसे समबाहु त्रिभुज अर्थात Isosceles triangle नहीं कहोगे।
अब पहला पॉइंट समझते हैं। पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि वह त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं तथा दोनों कोण बराबर हो, तो ये चीजें हम समझ चुके हैं अभी की अभी। दूसरा, दूसरा पॉइंट क्या कह रहा है, किसी भी कोण का मान निश्चित नहीं होता है। मतलब जैसे हम समबाहु त्रिभुज पढ़े थे, पहला पॉइंट हमने पढ़ा था समबाहु त्रिभुज, इसमें क्या था कि सभी कोण, सभी कोण क्या थे, फिक्स थे, अर्थात एकदम मान्य बराबर था। क्या था वो, 60 डिग्री था। इसके अलावा आप कुछ नहीं कर सकते हो कि समबाहु त्रिभुज का कोण कितना होता है, 60 डिग्री होता है। लेकिन समद्विबाहु त्रिभुज में ऐसा कुछ नहीं है कि आप इन तीनों में से कोई एक कोण को एग्जैक्ट मान सकते हो कि यहां कितना होगा, मतलब फिक्स नहीं होता है, आप कुछ भी मान लो, ठीक है ना, कुछ भी मान सकते हो। तो वही कह रहा है कि किसी भी कोण का मान निश्चित नहीं होता है, ठीक। बट ये होता है कि तीनों कोणों का योग करोगे तो 180 डिग्री होना चाहिए। आप इन तीनों में से कोई भी कह सकते हो, ये दोनों कोण बराबर होना चाहिए, और इन दोनों जब कोण होगा तो उसमें से 180 जब घटा दोगे तो आपको ये कोण मिल जाएगा, ठीक। अब अगला पॉइंट देखते हैं। अगला पॉइंट क्या कह रहा है, यदि किसी समबाहु त्रिभुज ए बी सी के शीर्ष ए से, शीर्ष ए से भुजा बी सी पर एडी लंब डाला गया, शीर्ष ए से भुजा बी सी पर एक लंब डाला गया। लंब मतलब क्या होता है, मैं अभी आपको बताया था, लंब मतलब जो सामने वाली भुजा पर 90 डिग्री का कोण बनाए। इधर ये 90 बन रहा है और इधर ये 90 बन रहा है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, इसी को क्या कह लेंगे हम, लंब कहेंगे। तो A D, A D B C पर लंब बन रहा है, तो वह बीसी भुजा को समद्विभाजित करेगा। जो बीसी भुजा है ना, इसे समद्विभाजित करेगा, मतलब दो बराबर भागों में बांट देगा। कहने का मतलब क्या है कि बीडी बराबर हो जाएगा डीसी के, अर्थात ये वाली लाइन इस वाली लाइन के बराबर हो जाए। वही चीज यहां पे लिखा हुआ है। पॉइंट समझ में आ रहा है ना, बहुत अच्छे से आ रहा होगा। अब चलते हैं अगले पॉइंट पर, चौथे पॉइंट पे, समद्विबाहु त्रिभुज की परिमाप और क्षेत्रफल। यहाँ पे परिमाप जानेंगे, यहाँ पे क्षेत्रफल जानेंगे। तो परिमाप क्या होता है, हर एक वीडियो में बताता हूं कि परिमाप वो होता है जो कि ये बाउंड्री होती है, उसी को हम क्या कहते हैं, परिमाप कहते हैं। और जो बाउंड्री के अंदर का जो एरिया है वही हमारा उस त्रिभुज का क्षेत्रफल कहलाता है, ठीक। तो यदि परिमाप निकालना है तो क्या करोगे, तीनों भुजाओं की जो लंबाई है ना उसे जोड़ दो, योग कर दो, तो हमारे पास परिमाप आ जाएगा। और यदि क्षेत्रफल निकालना है तो आपको फार्मूला लगाना पड़ेगा ए बटे चार under root four B square minus A square, ठीक। तो देखिए ए, ए मतलब क्या है, आपको ये ए निकालना होगा, ये ए है, तो जो दो समद्विबाहु त्रिभुज है ना, उसमें से जो दो भुजा बराबर होंगी वही भुजा क्या कहलाएगा, ए कहलाएगा। और जो तीसरी भुजा होगी वो कहलाएगी हमारे पास बी। तो ए की जगह ए का मान रख देना और बी की जगह बी का मान रख देना। बस ये दिमाग में रखना कि जो दो भुजा बराबर होगी उसे ए मानोगे और जो भुजा बराबर नहीं होगी उसे हम बी मानेंगे, तभी आपका क्षेत्रफल प्राप्त होगा। तो ये पांचों के पांचों पॉइंट आपको समझ में आ चुके होंगे। ठीक, यहाँ पे कुछ हो सकता है मिस्टेक हो जाए तो मैं आपको फिर से बता दूं। क्या होता है कि ये मैं क्या बताया था कि 180 डिग्री वाला कोण, तो मान लीजिए ये कोण मैंने मान लीजिए 30 डिग्री, ये भी मान लिया मैंने 30 डिग्री, ठीक। तो इसको 30 मानोगे तो ये भी 30 मानना ही पड़ेगा, 100% ही मानना पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं, हमने देखा है। ठीक, तो ये 30 है, ये 30 है, तो ये कितना होगा, ये कितना होगा, हमें ऐसे पता चलेगा कि 30 और 30 कितना होता है, 60 हो गया। और हमें पता है कि ये प्लस ये प्लस ये बराबर कितना होना चाहिए, 180 डिग्री। अर्थात तीनों कोण का मान क्या होना चाहिए, 180। जब ये दोनों मिलकर 60 हो गए तो 180 में जब 60 घटा दोगे तो क्या आ जाएगा, 120 आ जाएगा। तो वही 120 क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा। मेरे कहने का मतलब यहाँ पे ये था, जो बच्चों को डाउट हुआ हो तो ठीक है ना। तो मतलब कुछ भी हो जाए, कोई भी त्रिभुज हो, इन तीनों का कोणों का मान 180 ही होगा, कहने का मतलब ये है। ठीक, तो इस वीडियो में इतना ही। अब मैं बता दूं, यदि आप चैनल को अब सब्सक्राइब नहीं किए हैं इतना चीज समझने के बाद, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं आप सभी से, ठीक। और कमेंट में जरूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लग रहा है, ठीक। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए और अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, हर जगह इस चैनल को, Shiv Shanti Classes को फैला दीजिए, ठीक ना। इस शेयर का बटन जब क्लिक करेंगे आपको तो सारी चीजें आपको दिख जाएंगी कि आपको व्हाट्सएप में शेयर करना है कि फेसबुक में शेयर करना है कि टेलीग्राम में, जो भी आप चलाते हैं उसमें आप हर जगह इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। इतना तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। इन सभी का कोई चार्ज नहीं लगने वाला, कोई पैसा नहीं लगने वाला, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है ना। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपने सभी वीडियो के पार्ट नहीं देखना है, देखे हैं तो देख लीजिए, नहीं देखे हैं तो देख लीजिए। कहाँ पे मिलेगा ये सारी वीडियो, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा Types of Triangle के नाम से, और आपको कमेंट बॉक्स में भी पिन किया हुआ मिल जाएगा। वहां से जाकर के आप छह के छह वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।